हेलो स्टूडेंट, स्वागत है आपका YS STUDY POINT में। आज हम यूपी की स्पेशल जीके देखने वाले हैं। तो उत्तर प्रदेश की जितनी भी करंट अफेयर्स या फिर स्टैटिक जीके है, आज हम उसको देखने वाले हैं। तो ये जो वीडियो है मेरी, ये 10 डे सीरीज़ के रूप में मैंने इसको बनाया है। इसमें क्या होगा, डे 1, डे 2, डे 3 लगातार आपको 10 दिन तक लगातार एक वीडियो में 30 क्वेश्चन देखने को मिलेंगे। तो ऐसे कर कर अगर मैं 10 दिन के लिए अगर ये वीडियो डालता हूँ तो आपके टोटल 300 क्वेश्चन हो जाते हैं। ये आपके जो 18 फरवरी को एग्जाम होने वाला है यूपी पुलिस कांस्टेबल का, उसके लिए बहुत ज़्यादा, बहुत ही ज़्यादा यूजफुल है। तो upsi ये जो वन डे एग्जाम्स होते हैं उसके लिए सबके लिए ये फ्रूटफुल साबित होंगे। तो चलते हैं अपने पहले क्वेश्चन की तरफ। आज का हमारा पहला क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से किसे उत्तर प्रदेश में मंदिरों के शहर के रूप में जाना जाता है? वाराणसी, लखनऊ, बाराबंकी या भोपाल? तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा आपका ऑप्शन नंबर ए, वाराणसी। तो वाराणसी को मंदिरों के शहर के रूप में जाना जाता है और ये सबसे पुराना प्राचीनतम शहर भी है वाराणसी। नेक्स्ट, बेगम समरू ने एक अति प्रसिद्ध चर्च का निर्माण करवाया था। ये बताना है आपको कहाँ पर करवाया। ऑप्शन है माउंट आबू, नैनीताल, सरदना या कानपुर। तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा आपका ऑप्शन नंबर सी, सरदना। तो बेगम समरू ने एक अति प्रसिद्ध चर्च का निर्माण करवाया, जो कहाँ पर करवाया इन्होंने? सरदना में। अब इस चर्च के बारे में जान लेते हैं। सरदना अपनी आश्चर्यजनक बेसिलिका के लिए प्रसिद्ध है, जिसे 1822 में बनाया गया था और यह वर्जिन मैरी और उनके चमत्कारी उपचारों के लिए समर्पित है। नेक्स्ट क्वेश्चन, निम्न में कौन सही सुमेलित नहीं है? ऑप्शन ए, कबीर पंथियों का पवित्र तीर्थ स्थल मगहर, भगवान बुद्ध का महापरिनिर्वाण स्थल कुशीनगर, सूफी संत हाजी वारिस अली शाह की मजार देवा शरीफ, या 88,000 ऋषियों की तपस्थली संकिसा। तो आपको बताना है इसमें सुमेलित कौन सा नहीं है सही। इसमें बाकी के 3 सही होंगे, एक गलत है, वो आपको पहचानना है। तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर क्या हो जाएगा? इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी, 88,000 ऋषियों की तपस्थली संकिसा नहीं है। कबीर पंथियों का पवित्र तीर्थ स्थल क्या है? मगहर के नाम से जाना जाता है। भगवान बुद्ध का महापरिनिर्वाण स्थल कुशीनगर में है। सूफी संत हाजी वारिस अली शाह की मजार कहाँ पर है? देवा शरीफ में है। तो ये तीनों सही हैं। जो गलत है वो कौन सा है? वो है 88,000 ऋषियों की तपस्थली संकिसा नहीं है, ये है नैमिषारण्य। ये क्या है? नैमिषारण्य। और ये नैमिषारण्य क्या है? यहाँ पर 88,000 जो ऋषि थे इनकी ये तपस्थली है, ये याद रखना है आपको।
निम्न में से किस जनपद में कालिंजर किला स्थित है? झांसी, बांदा, चित्रकूट या जालौन? तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा आपका ऑप्शन नंबर बी, बांदा। तो जो कालिंजर किला है ये कहाँ पर स्थापित है? तो ये है बांदा में। अब कालिंजर किला के बारे में जान लेते हैं। इसे भारत के विशाल और अपराजय दुर्गों में गिना जाता रहा है। इस किले को 225 संवत यानी कि 138 ईस्वी में जन्मे चंदेल सम्राट चंद्रवर्मन प्रथम ने बनवाया था। नेक्स्ट क्वेश्चन, उत्तर प्रदेश राज्य पर्यटन विकास निगम लिमिटेड की स्थापना कब की गई? वर्ष उन्नीस सौ चौहत्तर में, वर्ष उन्नीस सौ अठहत्तर में या वर्ष उन्नीस सौ चौरासी में या वर्ष उन्नीस सौ नब्बे में? इस क्वेश्चन का राइट आंसर क्या हो जाएगा हमारा? ऑप्शन नंबर ए, वर्ष उन्नीस सौ चौहत्तर में। नेक्स्ट क्वेश्चन, निम्न में से कौन सा युग्म सुमेलित नहीं है? विंध्याचल मिर्जापुर, हस्तिनापुर मेरठ, देवा शरीफ बाराबंकी या श्रृंगवेरपुर फैजाबाद। तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर क्या होना है? इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी, श्रृंगवेरपुर। तो श्रृंगवेरपुर फैजाबाद में नहीं है। इसके बारे में जान लेते हैं। तो हमें यहाँ से क्लियर हो रहा है कि विंध्याचल कहाँ पर है? मिर्जापुर में, हस्तिनापुर मेरठ में और देवा शरीफ बाराबंकी में। ठीक, ये चीज़ें हमें क्लियर हो रही हैं। अब जो श्रृंगवेरपुर है वो फैजाबाद में ना होकर कहाँ पर है ये देखेंगे हम। तो ये प्रयागराज में है। श्रृंगवेरपुर एक पर्यटन स्थल है जो लखनऊ रोड पर प्रयागराज से 45 किलोमीटर दूर दूरी पर स्थित है। स्थानीय लोक कथाओं के आधार पर यह वही जगह है जहां भगवान राम ने सीता और लक्ष्मण के साथ वनवास पर जाते हुए रास्ते में गंगा नदी को पार कराया था। नेक्स्ट क्वेश्चन, इलाहाबाद स्थित एल्फ्रेड पार्क का पुनः नामकरण किया गया है। तो यह पार्क का जो पुनः नामकरण किया है किसके नाम पर किया गया है ये आपको बताना है। ऑप्शन है भगत सिंह के नाम पर, सुभाष चंद्र बोस के नाम पर, चंद्रशेखर आज़ाद के नाम पर या मोतीलाल नेहरू के नाम पर। तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा आपका ऑप्शन नंबर बी, चंद्रशेखर आज़ाद के नाम पर। इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा। यहीं पर क्या हुआ था कि यहाँ पर जो ब्रिटिश आर्मी थी, इन्होंने ब्रिटिश आर्मी ने चंद्रशेखर आज़ाद को घेर लिया था अल्फ्रेड पार्क में, और यहीं पर अंग्रेज़ों से बचने के लिए कि मैं अंग्रेज़ों के हाथ ना आऊँ, इसलिए चंद्रशेखर आज़ाद ने अपने ही आप को गोली मार ली थी। तो ये किस पार्क में मारी थी? अल्फ्रेड पार्क में। और अब इसी अल्फ्रेड पार्क का नाम सुबह सॉरी चंद्रशेखर आज़ाद के नाम पर रखा गया है।
नेक्स्ट क्वेश्चन, विख्यात भारत माता का मंदिर कहाँ स्थित है? लखनऊ में, इलाहाबाद में, वाराणसी में या मेरठ में? तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर क्या हो जाएगा हमारा? तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा हमारा ऑप्शन नंबर बी, वाराणसी में। तो वाराणसी में भारत माता का मंदिर स्थित है। नेक्स्ट क्वेश्चन, कालपी नगर किस नदी के तट पर स्थित है? गंगा, यमुना, नर्मदा या कृष्णा? तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा हमारा ऑप्शन नंबर बी, यमुना। तो कालपी नगर यमुना नदी के तट पर स्थित है और ये किसकी जन्मभूमि मानी जाती है? तो महर्षि वेदव्यास की जन्मभूमि मानी जाती है। जान लेते हैं इसके बारे में। कालपी वेदव्यास जी का जन्म स्थान है। बीरबल की एक काली हवेली और रंग महल यहीं पर स्थित है, जिसे रंग महल भी कहा जाता है। रेलवे कालपी उत्तर मध्य रेलवे के कानपुर झांसी रेलवे खंड का एक प्रमुख रेलवे स्टेशन है। रोडवेज कालपी राष्ट्र राजमार्ग कानपुर झांसी खंड पर एन एच ट्वेंटी सेवन पर स्थित है। नेक्स्ट क्वेश्चन, आगरा शहर की स्थापना किसने की थी? बहलोल लोदी ने, खिज्र खान ने, फिरोज तुगलक ने या सिकंदर लोदी ने? तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर क्या हो जाएगा हमारा ऑप्शन नंबर डी, सिकंदर लोदी। तो सिकंदर लोदी ने आगरा शहर की स्थापना की थी। आगरा शहर को सिकंदर लोदी ने 1504 ईस्वी में बसाया था और ये आगरा मुगल साम्राज्य की चहेती जगह बनी रही। 1526 से लेकर सोलह तक ये मुगल साम्राज्य की राजधानी रही। नेक्स्ट क्वेश्चन, हर्षवर्धन ने दो महान धार्मिक सम्मेलन किए, तो ये कहाँ पर किए ये बताना है। कन्नौज और प्रयाग में, थानेश्वर और वल्लभी में, या प्रयाग या थानेश्वर में, या वल्लभी प्रयाग में। तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा हमारा option number A, Kannauj. Kannauj और प्रयाग में। हर हर्षवर्धन वर्धन राजवंश के शासक प्रभाकर वर्धन का पुत्र था। इसके पिता ने आलोकन हूणों को पराजित किया था और इसके छोटे भाई का नाम राज्यवर्धन था, जो थानेश्वर पर शासन करता था। हर्षवर्धन कौन से वंश का था? तो हर्षवर्धन वैश्य वंश का था। और हर्षवर्धन को और किस नाम से जानते थे? पुष्यभूति के नाम से भी जानते थे। नेक्स्ट क्वेश्चन, हिंदू मुस्लिम एकता का प्रतीक सुलह कुल उत्सव का आयोजन कहाँ किया जाता है? तो ये ऑप्शन पूरे हैं आपके आगरा में, अलीगढ़ में, इटावा में या बाराबंकी में। तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा आपका ऑप्शन नंबर ए, आगरा में। तो आगरा में हिंदू मुस्लिम एकता का प्रतीक सुलह कुल उत्सव का आयोजन किया जाता है।
इसकी नींव अकबर ने रखी थी। अकबर ने सुलह कुल का विचार पेश किया था, जिसका अर्थ सार्वभौमिक शांति है। इसका उद्देश्य अकबर के राज्य में भेदभाव को खत्म करने का था। अकबर द्वारा दीन ए इलाही के रूप में विकसित किए गए नए धर्म की उत्पत्ति सुलह कुल के रूप में हुई थी। नेक्स्ट क्वेश्चन, चौरी चौरा किस जिले में स्थित है? देवरिया, महाराजगंज, कुशीनगर या गोरखपुर? तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा आपका ऑप्शन नंबर डी, गोरखपुर। तो चौरी चौरा किस जिले में स्थित है? गोरखपुर जिले में स्थित है। अब जो चौरी चौरा की जो घटना है उसको जान लेते हैं। भारत के इतिहास में अमर चौरी चौरा कांड फरवरी 1922 को ब्रिटिश भारत में संयुक्त राज्य के गोरखपुर जिले में चौरा चौरी में हुआ था। तो इसमें हुआ क्या था, जब असहयोग आंदोलन में भाग लेने वाले प्रदर्शनकारियों को एक बड़ा समूह पुलिस के साथ भिड़ गया, तब यह घटना घटित हुई थी। जवाबी कार्रवाई में प्रदर्शनकारियों ने हमला किया और एक पुलिस स्टेशन में आग लगा दी, जिससे उनके सभी कर्मचारी मारे गए उस पुलिस थाने के। इस घटना के कारण तीन नागरिकों और 22 पुलिसकर्मियों की मृत्यु हुई थी। तो इस घटना के बाद महात्मा गांधी जी ने, जो हिंसा के घोर विरोधी थे, इन्होंने इस घटना का प्रत्यक्ष परिणाम के रूप में उन्होंने आंदोलन बंद करने की घोषणा कर दी। तो इसके बदले में क्या हुआ था, गांधी जी ने इस जो असहयोग आंदोलन चल रहा था उसको ख़त्म कर दिया था इस घटना के बाद। नेक्स्ट क्वेश्चन, नैमिषारण्य तीर्थ किस जनपद में है? उज्जैन, मथुरा, सीतापुर या जबलपुर? तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा आपका ऑप्शन नंबर सी, सीतापुर। तो नैमिषारण्य तीर्थ किस जनपद में है? सीतापुर में। इसको हमने जान ही लिया था, नैमिषारण्य है क्या? ये तपोभूमि थी, अठासी हजार ऋषियों ने यहाँ पर तपस्या की थी। नेक्स्ट क्वेश्चन, बुद्ध का जन्म स्थान कहाँ पर है या बुद्ध का जन्म कहाँ हुआ था? महात्मा बुद्ध का वैशाली में, लुम्बिनी में, कपिलवस्तु में या पाटलिपुत्र में? तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा आपका ऑप्शन नंबर बी, लुम्बिनी में। तो बुद्ध का जन्म कहाँ पर हुआ था? लुम्बिनी में। अगर हम अब की बात करें कि अब यहाँ पर मतलब जैसे कि कि लुम्बिनी कहाँ पर है, तो लुम्बिनी आज के समय नेपाल में है। जौनपुर नगर की स्थापना किसकी स्मृति में की गई थी? गयासुद्दीन तुगलक, मोहम्मद बिन तुगलक, फिरोज शाह तुगलक या अकबर? तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा आपका ऑप्शन नंबर बी, मोहम्मद बिन तुगलक। तो मोहम्मद बिन तुगलक की याद में की गई थी जौनपुर नगर की स्थापना। मोहम्मद बिन तुगलक को ही जौना खां कहा जाता था। तो इनके जो भाई थे, चचेरे भाई, तो उन्होंने ही इनके नाम पर ही जौनपुर नगर की स्थापना की थी। जान लेते हैं इसको विस्तार में। सर्वप्रथम इस स्थान पर कन्नौज के शासक ने आक्रमण करके इसे अपने अधीन कर इसका नाम क्या रखा था? यवनपुर। तो जौनपुर का पहला नाम क्या था? यवनपुर। उसके बाद इस पर तुगलक शासक फिरोज शाह तुगलक ने इसकी स्थापना तेरहवीं सदी में की थी और उसने अपने चचेरे भाई मोहम्मद बिन तुगलक की याद में, जिसका वास्तविक नाम जौना खां था, इसी कारण से इस शहर का नाम क्या पड़ा? जौनपुर। नेक्स्ट क्वेश्चन, अमीर खुसरो का जन्म कहाँ हुआ था? आगरा में, बाराबंकी में, कासगंज में या इटावा में? तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा आपका ऑप्शन नंबर सी। तो अमीर खुसरो का जन्म कहाँ पर हुआ था? तो कासगंज में इनका जन्म हुआ था। अब इनके बारे में जान लेते हैं। आमिर खुसरो अलाउद्दीन खिलजी के प्रसिद्ध संगीतकार थे। दिल्ली सल्तनत के सात विभिन्न शासकों के दरबार में इन्होंने काम किया था या वहाँ पर रहे थे। अमीर खुसरो भारत के एक सूफी गायक, कवि और विद्वान थे। कहा जाता है सितार का आविष्कार अमीर खुसरो ने ही किया था। नेक्स्ट क्वेश्चन, उत्तर प्रदेश का प्राचीनतम जीवंत नगर कौन सा है? अयोध्या, वाराणसी, इलाहाबाद या कन्नौज? ये मैंने इससे पहले ही आपको क्वेश्चन बता चुका हूँ। तो बताइए उत्तर प्रदेश का प्राचीनतम जीवंत नगर कौन सा है? तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा आपका ऑप्शन नंबर बी, वाराणसी। तो उत्तर प्रदेश का प्राचीनतम जीवंत नगर कौन सा है? वाराणसी। नेक्स्ट क्वेश्चन, निम्नलिखित में से कौन सा विश्व धरोहर स्थल नहीं है? आगरा का किला, फतेहपुर सीकरी, ताजमहल या अकबर का मकबरा? अकबर का मकबरा। तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर क्या हो जाएगा हमारा ऑप्शन नंबर डी, अकबर का मकबरा। तो अकबर का मकबरा विश्व धरोहर स्थल में शामिल नहीं है। नेक्स्ट क्वेश्चन, निम्नलिखित में से कौन उत्तर प्रदेश में बौद्ध परिपथ का भाग नहीं है? कपिलवस्तु, कुशीनगर, संकिसा या श्रावस्ती? तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा आपका ऑप्शन नंबर सी, संकिसा। तो बौद्ध के परिपथ में कौन सा नहीं है? संकिसा नहीं। कपिलवस्तु, कुशीनगर, श्रावस्ती ये इनके बौद्ध के परिपथ में आते हैं। अब जान लेते हैं बौद्ध अनुसृति के अनुसार यह वही स्थान है, यानी कौन से स्थान की बात हो रही है? संकिसा की, जहाँ बुद्ध, इंद्र एवं ब्रह्मा सहित स्वर्ण अथवा रत्न की सीढ़ियों से त्रस्तनाथ स्वर्ग से पृथ्वी पर आए थे। इस प्रकार गौतम बुद्ध के समय में भी यह एक ख्याति प्राप्त नगर था। कौन सा? संकिसा। नेक्स्ट क्वेश्चन, लॉर्ड कॉर्नवालिस की कब्र कहाँ स्थित है?
लॉर्ड कॉर्नवालिस की कब्र कहाँ स्थित है? गाजीपुर, बलिया, वाराणसी या गोरखपुर? तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर क्या हो जाएगा हमारा? इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा हमारा ऑप्शन नंबर ए, गाजीपुर। तो लॉर्ड कॉर्नवालिस की कब्र कहाँ स्थित है? गाजीपुर में। अब लॉर्ड कॉर्नवालिस की बात हुई तो कॉर्नवालिस के बारे में जान लेते हैं। कॉर्नवालिस फोर्ट विलियम प्रेसिडेंसी के गवर्नर जनरल के रूप में आए थे। ये बंगाल के गवर्नर जनरल भी थे। इन्होंने सत्रह सौ तिरानवे ईस्वी में बंगाल में स्थायी बंदोबस्त यानी कि परमानेंट सेटलमेंट के रूप में एक नए राजस्व पद्धति की शुरुआत की थी। इनके समय में जिले के सभी अधिकार कलेक्टर को दिया गया और इसी समय भारतीय मतलब इन्हीं को भारतीय सिविल सेवा का जनक भी कहा जाता है। तो लॉर्ड कॉर्नवालिस को भारतीय सिविल सेवा का जनक माना जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन, निम्न में से कौन सही सुमेलित नहीं है? गंगा वाराणसी, गोमती लखनऊ, कोसी गोरखपुर या सरयू अयोध्या। तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर क्या हो जाएगा हमारा? Option number C, Kosi Gorakhpur. Ganga Varanasi के मतलब जो वाराणसी शहर है वो गंगा के नज़दीक बसा हुआ है। लखनऊ शहर गोमती नदी के किनारे बसा हुआ है। अयोध्या सरयू के किनारे बसी हुई है और जो गोरखपुर है वो कोसी नदी के किनारे नहीं बसा हुआ। नेक्स्ट क्वेश्चन, निम्न में से कौन सम्मिलित नहीं है? श्रृंगवेरपुर बांदा, हसनापुर मेरठ, विंध्याचल मिर्जापुर, देवा शरीफ बाराबंकी। तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर क्या हो जाएगा हमारा? इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा हमारा option number A, Shringverpur Banda. तो बाकी के सारे जो सम्मिलित हैं पर जो श्रृंगवेरपुर बांदा है ये सम्मिलित नहीं है। श्रृंगवेरपुर हमने देखा कहाँ पर अवस्थित है? प्रयागराज में अवस्थित है। ठीक।
नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, प्रतिवर्ष प्रसिद्ध सूफी संत हाजी वारिस अली शाह की मजार पर मेला लगता है, वो कहाँ पर लगता है? फतेहपुर, कलियर, देवा शरीफ या गढ़मुक्तेश्वर? तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा आपका option number C, Dewa Sharif. तो प्रतिवर्ष संत हाजी वारिस अली शाह का मेला जो लगता है वो देवा शरीफ में लगता है। इनके बारे में जान लेते हैं। हाजी वारिस अली, जिनको कि सरकार वारिस पाक भी कहा जाता है, ये 1819 से लेकर 1905 ईस्वी के मध्य में एक सूफी संत रहे थे और बाराबंकी भारत में सूफीवाद के वारसी आदेश के संस्थापक थे। इन्होंने व्यापक रूप से पश्चिमी यात्रा की ओर लोगों को अपनी आध्यात्मिक शिक्षा ग्रहण कराई और लोगों ने इनकी शिक्षाओं को ग्रहण भी किया, स्वीकार किया। इनकी दरगाह बाराबंकी स्थित देवा शरीफ में स्थित है, जो अवध क्षेत्र की सबसे बड़ी दरगाह में से एक है, इसलिए इन्हें शहंशाह अवध के नाम से भी जाना जाता है।
नेक्स्ट क्वेश्चन, केंद्रीय ग्लास एवं सिरेमिक अनुसंधान संस्थान कहाँ स्थित है? आगरा, कानपुर, फिरोजाबाद या खुर्जा? तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा आपका ऑप्शन नंबर डी, खुर्जा। तो केंद्रीय ग्लास एवं सिरेमिक अनुसंधान संस्थान खुर्जा में स्थित है। नेक्स्ट क्वेश्चन, भारतीय घास एवं चारा अनुसंधान संस्थान कहाँ स्थित है? बीकानेर, जबलपुर, भोपाल या झांसी? तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर क्या हो जाएगा हमारा? Option number D, Jhansi. तो झांसी में भारतीय घास घास एवं चारा अनुसंधान संस्थान स्थित है। नेक्स्ट क्वेश्चन, भारतीय नेक्स्ट क्वेश्चन, उत्तर प्रदेश गन्ना अनुसंधान परिषद कहाँ अवस्थित है? मेरठ, कानपुर, लखनऊ, शाहजहांपुर। तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर क्या हो जाएगा हमारा? Option number D, Shahjahanpur. तो उत्तर प्रदेश का गन्ना अनुसंधान परिषद शाहजहांपुर में स्थित है। नेक्स्ट क्वेश्चन, भारतीय वनस्पति शोध संस्थान कहाँ अवस्थित है? कानपुर में, धामपुर में, रामपुर में या लखनऊ में? तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर क्या हो जाएगा हमारा? ऑप्शन नंबर, क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा हमारा ऑप्शन नंबर डी, लखनऊ में। तो भारतीय वनस्पति शोध संस्थान कहाँ पर है? लखनऊ में। नेक्स्ट क्वेश्चन, भारत में दूसरा फॉरेंसिक विश्वविद्यालय कहाँ स्थापित होना प्रस्तावित है? लखनऊ में, आगरा में, वाराणसी में या रामपुर में? तो दूसरा फॉरेंसिक विश्वविद्यालय कहाँ पर स्थापित होगा? तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा हमारा ऑप्शन नंबर डी, रामपुर में। तो पहला कहाँ पर है, ये दूसरे की बात हुई तो पहला कहाँ पर है ये देख लेते हैं। तो first forensic science laboratory in India came into existence at Calcutta for the state of West Bengal. तो उन्नीस सौ बावन में कलकत्ता में पहला फॉरेंसिक साइंस लेबोरेटरी बनाया गया था। नेक्स्ट क्वेश्चन, उत्तर प्रदेश कृषि अनुसंधान परिषद कहाँ स्थित है? गाजियाबाद, लखनऊ, आगरा या कानपुर? तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा आपका ऑप्शन नंबर बी, लखनऊ। तो जो उत्तर प्रदेश का कृषि अनुसंधान परिषद है वो कहाँ पर है? लखनऊ में। तो इसी के साथ आज के हमारे जो तीस क्वेश्चन हैं वो समाप्त होते हैं। अब ऐसे तीस क्वेश्चन मैं नेक्स्ट लेकर आऊँगा आपके लिए अगले दिन। तो अगर वीडियो आपको अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक ज़रूर करें। अगर कंटेंट अच्छा लग रहा हो तो कंटेंट ऐसा ही कंटेंट रेगुलर पाने के लिए चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें और वीडियो इन्फॉर्मेटिव लगी हो तो वीडियो को शेयर जरूर करें। वीडियो देखने के लिए धन्यवाद।